हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Samsung Galaxy F13 Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन की ना हीटिंग की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपका मोबाइल फ़ोन हीट करता है यानी कि गर्म होता है तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन को ना सबसे पहले तो रीस्टार्ट करना है, ठीक है। रीस्टार्ट करने के लिए मोबाइल फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। आपकी स्क्रीन के सामने एक पेज आएगा ये वाला, इसमें आपको रीस्टार्ट का ऑप्शन टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फ़ोन जो है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई कमी आ जाती है तो वो कमी जो है दूर हो जाती है। कमी क्या हो सकती है, देखिए हमारा मोबाइल फ़ोन जो है वो हैंग करता है, मोबाइल फ़ोन हीट करता है, ऐसी बहुत सारी एंड्रॉइड सिस्टम की कमियाँ जो है वो दूर हो जाती है फ़ोन को रीस्टार्ट करने से, ठीक है। अब दोस्तों इसके बाद यहाँ पर आपको कुछ बातों का और भी ध्यान रखना है। देखिए दोस्तों, कभी भी आप अपने मोबाइल फ़ोन को चार्जिंग पर लगाते हैं तो आपको अपने फ़ोन को चार्ज करने के लिए हमेशा अपने मोबाइल फ़ोन के और साथ वाला जो ओरिजिनल चार्जर होता है उसे ही आपको यूज़ करना है। कभी कभार ऐसा होता है कि हम किसी भी दूसरे फ़ोन का चार्जर यूज़ कर लेते हैं अपने फ़ोन को चार्ज करने के लिए, इससे हमारा फ़ोन जो है ना हीट करता है, क्योंकि देखिए दूसरे मोबाइल फ़ोन का जो चार्जर होता है ना वो हमारे फ़ोन को अच्छे से सपोर्ट नहीं कर पाता है, जिसकी वजह से हमारा फ़ोन हीट करता है। इस बात का ध्यान रखना है। एक चीज़ और ध्यान रखनी है, कभी भी आप अपने फ़ोन को चार्जिंग पर लगाते हैं तो आपको अपने फ़ोन को है ना चार्जिंग पर लगाने के बाद अपने फ़ोन को इस्तेमाल नहीं करना है। काफ़ी सारे लोग जो है अपने फ़ोन को जो है चार्जिंग पर लगाने के बाद इस्तेमाल करते हैं, जिससे कारण जो है मोबाइल फ़ोन हीट करता है। इस बात का भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। यहाँ पर आपको कुछ और भी प्रोसेस यहाँ पर आपको करने हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो है आपको एक चीज़ और चेक करनी है कि आपके मोबाइल फ़ोन का ना सॉफ्टवेयर एक बार आपको चेक करना है कि वो अपडेटेड है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि हमारे ना फ़ोन का सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर अपडेट आता है तो हमें पता नहीं लगता है। तो मोबाइल फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर होता है वो अपडेटेड ना होने के कारण भी हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉयड सिस्टम में कुछ कमियाँ आने लगती हैं। तो आपके फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर है वो आपका अपडेट है या नहीं, आपको चेक कैसे करना है। देखिए इसके लिए आपको सबसे पहले मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट चालू रखना है, ठीक है। इसके बाद आपको मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज में आपको जो है ना नीचे की साइड ये ऑप्शन मिल जाएगा सॉफ्टवेयर अपडेट का, इसे टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको ये डाउनलोड इंस्टॉल पे टैप करना है। तो आपको सॉफ्टवेयर के इस वाले पेज पे अगर कोई भी अपडेट का बटन दिखाई देता है तो उसे आपको टैप कर देना है। इससे आपके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट हो जाएगा और आपके फ़ोन की हीटिंग की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। आपको यहाँ पर जो है ना एक चीज़ और ध्यान रखनी है, कभी भी आपके फ़ोन की जो ब्राइटनेस होती है ना, इस ब्राइटनेस को आपको फुल नहीं रखना है। काफ़ी सारे लोग जो है इस ब्राइटनेस को फुल रखते हैं, जिसके कारण भी जो है हमारा फ़ोन हीट करता है, ठीक है। इस बात का भी ध्यान रखना है। अब दोस्तों अगर यहाँ पर आपको जो है ना सबसे आखिरी प्रोसेस यहाँ पे करना क्या है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट कर देना है, ठीक है। देखिए दोस्तों, आपको अपने फ़ोन को ना रीसेट आपको तभी करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस में से कोई भी प्रोसेस अगर काम नहीं करता है तब आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है। अदरवाइज़ आपको अपने फ़ोन को रीसेट करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। मोबाइल फ़ोन को रीसेट करने के लिए आपको जो है मोबाइल फ़ोन का है ना सेटिंग पेज ओपन कर लेना है, ठीक है। सेटिंग पेज में आपको सबसे ऊपर की साइड सर्च आइकन पर टैप करना है। यहाँ पर आपको सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको टाइप करना है। आपको नीचे की साइड रीसेट का ऑप्शन शो होगा, इसे टैप करना है। आपका फ़ोन डायरेक्टली रीसेट की सेटिंग में लेकर आ जाएगा। रीसेट पर टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको सबसे नीचे फैक्ट्री डेटा रीसेट पे टैप करना है। इससे आपका मोबाइल फ़ोन जो है वो रीसेट हो जाएगा और आपके फ़ोन की जो हीटिंग की प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फ़ोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफ़र कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करने हैं, उसके बाद ही आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो दोस्तों ये सारे प्रोसेस आप यूज़ करेंगे तो आपके फ़ोन की हीटिंग की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर ये सारे प्रोसेस यूज़ करने के बाद भी आपकी ये हीटिंग की प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो आपको करना क्या है, देखिए आपके फ़ोन का जो सर्विस सेंटर होगा वहाँ पर आपको चले जाना है, अपना फ़ोन वहाँ पर दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फ़ोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत होगी जिसकी वजह से आपका फ़ोन हीट कर रहा है, क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन आपको बताए हैं वो मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं। अगर मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर की किसी कमी की वजह से हीटिंग की प्रॉब्लम आ रही है तो मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, अदरवाइज़ आपको अपने फ़ोन के सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा।